नमस्कार मैं हूँ शिवांगियों और आपका स्वागत है डिन्यू टाइम्स में चलिए रुक करते हैं मुख्य खबरों की और प्रशास्ने का दिकारियों के घुटने टेकने यानि के घुटने के बल बैठने को लेका रिंदौर शहर में राशनी दी गर्मा गई है भाश्पा महा सचीव के बयान के बाद आज कॉंगरिस नेता वह परशु राम सेना के लोगों द्वारा सीम शिवराज सियं चोहान के लिए सदबुधी यग्य किया गया इंदौर शहर में एक तरफ लोग कोरोना महमारी से जूज रहे हैं तो वहीं दूसरी और राशनीती भी चरम सीमा पर हो रही है चहानेताओं के बयान बाजी और विभिन सदस्य एक दूसरे पर निशाना साथ रहे हैं इसी क्रम में आज मरी माता चौरहा स्थित श्री परशुराम की भव्य प्रतिमा के तले श्री परशुराम सेना की लोगुद्वारा सीम शिवराज सियं चोहान वा पूर्व विधायक सुदर्शन गुपता की सदबुधी के लिए यग्य किया कौंग्रिस निता और परशुराम सेना की प्रमुख अनुप शुकला ने कहा की शिवराज सरकार द्वारा प्रामन समाच के अधिकारियों को निशाना बनाया जा रहा है हम भगवान परशुराम जी के समक्ष यहाँ पर सदबुधी हवन की कर रहे थे भगवान परशुराम जी से हम शिवराज सिंग चोहान जी और पूर्व विधायक सुदर्शन गुपता को सदबुधी प्रदान करने के लिए हमने यहाँ पर हवन किया और हमारा उद्देश यह है कि विगत दो दिन पूर्वी तीन जन प्रतीनिधियों के साथ में जब दो अधिकारी राकेश शर्मा जी और डीके तीवारी साहब बात करने के लिए गए तो मा आहिलया की प्रतीमा के नीचे वो लोग बैठे वए थे वो बैठे वए थे तो वो दोनों अधिकारी भी बैट गए पर लोगों ने और राजिनिती ने उसमें ऐसा कह दिया कि वो लोगों ने तीनों विधायकों के सामने जाके घुटने के बल बैठे जबकि ऐसा प्राइब करने का वहां पर शामला हिस्ट बुलाए जाता है उनके मात्यम से कि हम ब्राम्मणों का सम्मान करते हैं आप लोग हमारा वह करिए और समय समय पर प्राम्मणों को इस तरीके से हटा के पिछले एक माह में चार अभीकारी यहां से रुची वर्दन मिश्रा गई है त्रिपाठी जी गए उन दोनों को भी हटाया हटाना उनके लिए अच्छा है जिसको फेर बदल करना उनको अपनी सत्ता के अनुसार करें किन्तु यहां पर द्वेस्त पुन कारवाई करी गई उसके लिए हमने परशुराम सेना के और से विरोध प्रदर्शन किया अपना आज की मुख्य खबरों में बस इतना ही ताजा तरीन खबरों के लिए बने रही है ट्रेनी न्यूस टाइम के साथ